बहुमी ने वीरोनी भुमी उपरांत विकास नी भुमी बनावी चे एवा वसुंद्रा राजे जे मने गरीब गुरुहीन ना आखमाती आशु अने तुमारा रसोडाती दूर करिया एवा दरमेंत्र प्रदान जे मने गुजरात ना संगडन ने एक नवी चेतना आपी एवा स पुच्चे जबर्चस तालियो ना गड़ाट साथ गगन भेदी मान्य मोधी साहिब ने तालियो ना गड़ाट संब्लाई यह प्रकारे जबर्चस्त स्वागत करिये बारत माता की बारत माता की वन दे वन दे अपनी वच्चे बदाज माहनों बहुत पतारी चुक्या छे हूं एना उंसर स्री ने विनंती करीश के आगणनों कारेकरम सरू करे सव कारेकरता हो पोथ पता नहीं जग्या लेवा मंडे अने कारेकरम अवे यहां सरूत आई छे बारत माता की प्रदान मंत्री उजवला योजना के रीजिनल लॉंचिंग जिन में गुजरात के साथ साथ मध्या प्रदेश और राध्यश्थान राज्यभी सम्मिली थें इस परवपर पदारे हो है हमारे भाजबा के राश्ट्री अध्यक्स श्री अमीद भाई शाह साब हमारे गुजरात के राध्यश्थान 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 के राध्यश्था बार्धी जन्तापाटी ना राष्ट्री अध्यक्स मान्निय अमिद्वैसा, गुजिनातना प्रथम महिला मुख्यमंत्री लाडिला बेन अनन्दी बेन, परमाद्रानिय मध्या प्रदेश ना मुख्यमंत्री शिवराशींजी चववान, मान्निय वसुंद्राजी, मान्निय धर्मेंद्रजी, राज्यना भार्जन्तापाटी ना प्रमोख मान्निय विजयवी रुपानी, मंत्री मंडला मारा साथियो, मंचुपर ना सव साथियो, अटली गर्मी मापन अटली विशार संख्यामा उपस्तित आप सव वडिलो मित्रों माताओ बेहनो, लाबार्थी भायो बेहनो औने पत्रकार भायो बेहनो, सवथी पेला हूँ, मानिया वडा प्रजान स्री नरेंद्रभाई मोधी न रदयपुर्वक न अभार मानुछु के बिजाचरन न कारेक्राम एक गुजरात ने आपयो औने मारा प्रभारी दाहोत जिल् दर्मेंद्रभाई मोधी नो औने धर्मेंद्रप्रधान साहिब नो, हूँ बजाने आवकारूँछु, स्वागत करूँछु बद्धानो, विशेश स्वागत, एक वकट आज जिल्लाना प्रभारी रिचुकेला, प्रभारी मंत्री रिचुकेला, औने राष्टी अध्यक् आपना जिल्लामा आवे छे, अम्बीद्विश्चा अने राज्य विजेपी ना प्रमुख मान्य विजेवी रुपानी बन्ने ने आपने तालियोना ग्रगणा थी स्वागत करिये छे, समय घणो थयो छेटले मुशे समय लेतो नो थी, हरिवार, राज्य सरकार्वती, आ ज जिल्लाना प्रभारी मंत्री तरीखे, उरजय पुर्वकनों साउनों खुबखो स्वागत करूछू जैजय गर्वी गुजरात। साथ साथ मैं अनुरुत करूँगा, हमारी जो प्रशाशनिक टीम है, वो तयार रहेगी, दीप प्रागर्ट्य के उपरांत तुरंती मंच्रत मानुबाव का मभिवादन करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, आधनिय बिजेपी राष्ट्या अध्यक्षरी, अमीदवाई शासा बापका, आधनिय तीनों मुख्य मंत्री श्री, आधनिय पेट्रोल्य मंत्री श्री सभी का धनेवाद। अनुरोत करीशु अमारा जिल्ला ना समगर वईवाटी तंत्रने के सारु प्रतम मेमानों वईवाटी तंत्रनों अभिवादन करें। श्री पंकस जोसी सर अग्रस चीव स्री ने अनुरोत करीशु अमारा जिल्ला ना प्रभारी मंत्री स्री सूस्री सोनल मिस्त्रा मेडम ने अनुरोत करीशु मानने मुख्य मंत्री स्री गुजरात राजय नो अभिवादन करवा माटे। करेक्र श्री श्रीमिय घौंधी सरय विननती करिए対म अमंटरी स्री मत्यप्र देस्अ मानए निया मुख्य मंत्री प्रदान श्री रेंज दी आईजी श्री मेर चावडा साइब नरूर रोच्छे मानने पेट्रोले मंत्री श्री दर्मेंदर प्रदान साब का विवादन करेंगे SPRève मनो नीवाँ साब अमारे प्रदार मंत्री श्री प्रभारी मंत्री श्री भुपेंद्रसीं चुढासमा साभ का भीवादन करेंगे कमलेश बोर्टर सायब EDM श्री नानुड़ोच्छे राजेना प्रदेश अध्यक्षिने वहान विवार मंतरी स्री वीजय वैरुपणी नू स्वागत करशे खुबखु बाभार संगठन ना मित्रों ने खुबखु बाभार पुनना मंचस सव माहनु बावय नू स्वागत चे यहां पर बिराद में सबीक अविवादने स्वागत ते आप सब का 6 अप्राइल 2016 को प्रदान मंत्री उजवला योजना का बलिया में उतर प्रदेश में लॉंचिंग किया था हमारे आदर्णिया प्रदान मंत्री सिरी नरेंद्र मोधी साब ने उनी की कुछ जलक किया है जो हम यहां पर प्रसारित की जाएगी प्लीज साथ अरे कितना बार बोले हैं तुमको कि चूला से हाट के बैठो अभी भार जिन्दिगी इसी के साथ तो जीना है ना जाओ यहां से यह आज कल की लड़की लोग का समझे चूला और उसकी मेहनत हमें तो कितना परेसानी उठाना पड़ता था हाँ हमारा चूला तो जैसे अपने आप ही जल जाता है हम रिमाएं तीस जन का परिवार दुए में खाना बनाना दिन राथ ऐसा दमाखासी लगा कि मर ही गई एक तो गरीबी का काला साया और उपर से मन राते ये मौत के काले लादे लोग मरते हैं तो आग लखड़ी और दुआ मिलता हमारा जीवन तो जीते जी ही लखड़ी आग और दुए आग लखड़ी और दुए चलिए माँ रोटिया बना लिए कुछ प्रों में रोटिया बहुत महिंटी पड़ती है फेपड़ों के पुर से खोल कर ये सोर सोर से बोती है एक करिदमा जब लखड़ी के चूले से खाना पकाती है तो वज्यानिकों का कहना है एक दिवस में उसके सरीर में चार सो सिगारे का दुए चला जाता है बच्चे घर में होते हैं और इसलिए उनको भी दुए में ही गुजारा करना पड़ता है खाना भी खाते हैं तो दुआई दुआ होता है आप से पानी निकलता है और वो खाना खाता है मैंने तो ये सारी हाग बच्च्पन में मैं जी चुका अनुभाव करके आया हूँ उस पीड़ा को जी करके आया हूँ पर जो आजादी से लेकर अब तक नहीं हुआ वो अब होने जा रहा है हमारे प्रधान मंत्री जी ने मिसन उठाया है कि देश के हर गाउं हर सहर के सभी परिवारों को एलपी जी पहुँचाना है हर घर को धुआ रही करना है और लोग इस मिसन की फुरुआत तो हो चुकी प्रधान मंत्री उजवला योजना के साथ इस साल सरकार देगी तेर्ल करोड बीपियल परिवारों को एलपी जी कनेक्शन तीन साल के भीतर भीतर पांच करोड गरीज परिवारों में ये रसोई गैस पहुँचाने का मिरा यादा है हमारा स्वास्त सुधरेगा हमारे परिवार का वे भला होगा एक औरत सुखी तो परिवार सुखी बहुत दिल याद करो जब साउसर पार्लामेंट का मेंबर बनता था तो उसको हर साल रसोई गैस की 25 कूपन दी जाती थी और वो अपने इलाके में 25 परिवारों को साल में रसोई गैस दिलवाता था और ऐसे भी लोग थे कि रसोई गैस का कनेक्शन लेने के लिए दस दस पंदरा पंदरा हजार रुपिया वो स्टिकीद खरीचने के लिए ब्लैक में खर्च करते हैं परकार में ठान लिया था कि सबसीडी में होने वाली चोरी को खतम करना है इसलिए शुरू हुई पहल योजना हमारी गैस सबसीडी सीधा हमारे बैंक आते में बेजने के ओन लाइन कंप्यूटर या मुबाइल से किलिक हो गया यह जो गैस की सबसीडी दी जाएगी वो भी उन महिलाओं के नाम दी जाएगी उनका जो प्रधान मंत्री जंदन एकाउंट है उसी में सबसीडी जमा होगी ताकि वो पैसे किसी और के हाथ न लग जाए उस मा के हाथ हमें ही पैसे लग जाए यह भी वबस्ता है उन्होंने खुद देश के समरुद देशवासियों से अपनी गैस सबसीडी छोड़ने का आधरा किया का कहते हैं इंग्रेजी में गीविट अप ताकि उस सबसीडी के पैसे से गरीब परिवारों की रफोई तक गैस पुंचाई जा सके उनकी पुकार पर पूरा देश उनक लोगों ने अपनी गैस सबसीडी छोड़ी और इधर करीबों तक हाथों हाथ एलपीजी गैस पहुंची आज लकडी के कारण जो खर्चा होता है इस रसोई गैस से खर्चा भी काम होने का आज उसकी तभीयत को बरबादी होती है उसकी तभीयत भी ठीक रहे हैं आज लकड ना आग न धूर खेवल पच्छे इंदिल बहतर जीवन भाई शाजी के करकम्रों से गुजरात राजस्थान और मध्यप्रदेश के लिए साथे प्रदेश मामंत्री स्री अमीद भाई ठाकर मैशागर जिल्ला भाजबा प्रमुक श्री जैपकाश भाई पतेल पूर्वधार सब्यस्री राजेश भाई पाठक अने पूर्वधार सब्यस्री काड़ू भाई मालिवाडने टीम एपन जिल्ला नादरने प्रभारी मंत्री श्री मानेने काईदा मंत्री श्री मार्गने मकान राज्यकक्षा मंत्री श्री मत्षो द्विभागना मानेने मंत्री श्री आने आदरने श्री सांसर्ट श्री जस्वांजी बाबोर साहिब जिल्ला भाजबा प्रमुक श्री मडी ने बारती जिंता पार्टी नादर्णी अध्यक्ष्री अमीद बैशा साहिबनों अभिवादन करी रहाचे खुब खुब आभार मानेने प्रवारी मंतुरी श्री चूडास मासाहिब अध्यक्ष्री ने पागडी पेरेवी रहाचे साथे दाओ जिलानी ववनवंदू समादनी ओडखनू प्रतीक तीर ने कामठू और पंकरी ने अभिवादन करी रहाचे खुब खुब आभार गुजरात राजे ना मानेने मुख्य मंतुरी श्री गतिशील गुजरात ना प्रणेता आदेने स्रीमति आनेंदी बेत पटेल सहिबनू स्वागत कर्शे श्री चत्रसी भाई मोरीना नेत्रुत वैटनी टीम शब्द सरण भाई ब्रंबत, अमीद भाई ठाकर, जे प्रकाश भाई पटेल, पूर्व धारा सब्यस्री और राजेश भाई पाठक अने काडू भाई मालीवाड त्यार पच्छी त्रीजी टीम तैयारे से, सांसा स्री पंचमाल प्रभाशी चहुणन नित्रुत वैटर, बरत भाई पंडिया प्रदेश प्रवक्ता श्री, पंचमाल देरीना चेर्मेन, अने धारा सब्यस्री जेठा भाई आहिर, दोलत जी भाई भाई सार जाबवा जिल खुब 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 आभार, प्रभाशी चोहान साहिब वाड़ी टीम भरत भाई पंडिया ने अनुरोत करीशू, मध्या प्रदेश ना मानानिया मुख्या मंत्री स्री शिवराशी जी चोहान साहिबनों अभिवादन करशे, मध्या प्रदेश के अधरनिया मुख्या मंत सिवराज सिंजी चोहान साब का अभिवादन करेंगे जेठा भाई बर्वाड बरत भाई पंड्या और उनकी टीम आगे एक वर टीम तयार रहेगी दारा सब्य स्रिमती निमिश्य बेन सुथार मुर्वाहडप मिनाक्षी बेन पंड्या सुधिर भाई लालपूर्वाला मनोहर जी पटेल बासवाड जिल्ला भाजपा प्रमुक्ष्री महारावल उरशी देवी जी तुशार सीन जी अने लिला बेन अंकोलिया आटी महिया उभीरेशे तैयार रहीने माननिय राजयस्थान के मुख्या मंत्री वसुंदराजी राजय का अभिवादन करेंगे निमिश्य बेन सुधार विदायक मुर्वाहडप और उनकी टीम स्री अर्वीन्द भाई राटोड दारा सब्यश्री कालोल रमेश भाई कटारा दारा सब्यश्री पतेपुरा पुर्वा सांसात्री पुपेंतर सिंजी सोलंकी पुर्वा दारा सब्यश्री बचुवाई किश्वरी पुर्वा दारा सब्यश्री राजगाड पतेशी बाई पुर्व दारा सब्यस्ति नगर सिंगवे पसाया औने राजय सबाना पुर्व सांसर श्री गोपाल सी सोलंकी आ टीम मडी ने तैयार रेशे अर्विन सी राठोडाने एमनी टीम ने अनुर्वत करीशु पेट्रोलियम प्रधान आदर्णिय श्री धर्मेंदर प्रधान जी का अभिवादन करेंगे अर्विन सी राठोडावनुन की टीम आगे बड़े और मंचस्त जो मानु भावे हमारे उनकी सूची में अंतीम स्वागत करने के लिए मैं आमंत्रित कर रहा हूं अमारे कुबेर भाई दिंडोर चैर्मेंश्री वीच्या भाई भूरिया धारासभेश्री लिमखेडा अश्वीन भाई पतेल पंचमाल जिला वीजेपी प्रमुक्ष्री पुर्व सांसत्री बाभु भाई कतारा पुर्व धारासभेश्री महेश भाई भाई भूरिया पु बहुत खुशी के बात है हम सब के लिए कि इस प्रकार के समारों जब जब भी होते हैं तो उन समारों में मानुबाओ का स्वागत किया जाता है। मैं अनुरोत करूँगा आप सभी से मंचस्त मानुबाओ से आपकी जो स्वागत की सामगरी है वो आंगणवाडी की बेनों को आपके करकमलों के द्वारा अरफीत की जाए। बहुत बहुत शुक्रें आप सभी का मैं नमना निवेदन के साथ अनुरोत करूँगा भारत सरकार के पेट्रोलियम मंत्रालाई के यादर्यनिया स्वातंतर प्रभारवाले मंत्री श्री दर्मेंदर प्रदान साथ को कि आपके मंत्रालाई के द्वारा भारत सरकार के द्वारा प्रदान मंत्री उजवला योजनाल का रिजोनल लॉंचिंग आपर हो रहा है आपके प्रेना सोत्र मार्क दशन के लिए आपके उद्वोधन के लिए भारत सरकार के पेट्रोलियम मंत्राले और प्राकृति गेस मंत्राले के यादेनिय स्वतंतर प्रभारी मंत्री स्री धर्मिंदर प्रदान सब इस पभीत्र भूमी गुज्राट की दाहोग इस इत्याशिक भूमी में आज भारत सरकार की ओर से गुज्राट सरकार की सहोग से इस कारेकरम में उपस्ती भारतिया जनता पार्टी के राश्ट्रिय अध्यक्स्य माननिय अमीद भाई सहाजी गुज्राट के लोकोप्रिय मुक्षमंत्री सनमाननिया आनन्दी बेन पतेल जी राजस्तान के लोकोप्रिय मुक्षमंत्री जननेत्री स्रिमति बसुंधर राज शिंद्या जी मध्य परदेश के जननेता लोकोप्रिय मुक्षमंत्री मान्य सिवराशिंग चोहान जी गुज्राट सासन के सिक्ष्या ततापूर्ती बिभाक्य मंत्री दाहोत के प्रभारी मंत्री मानन्य भुपिंदर शिंग चुडास्मा जी भारतिय जननता पाटी के गुज्राटी काई के अध्यक्स बिजय भाई रुपानी जी गुज्राट सासन के मंत्री प्रदीप शिंग जाड़ेजा जी शेतर सिंग मरी जी परमार सांप बच्चु भाई राश्तान के मंत्री जितमल जी यहां किस्तानिय सांसद यस्वन सिंग भाई जी मंचस्त सारे नेत्रुत्व भारत सरकार के पेट्रिलियम कंपनी के अधिकारी तीनों राज्य के अधिकारी बंदू और इस विशाल सार्वजनिक सभा में उपस्तित इस अईत्याहसिक भूमी के शुभाविक गुज्रियाट से जादा मित्रहिया उपस्तित है लेकिन मध्यपरदेश राजस्तार भारत की इस पवीत्र भूकंड में इस गरीबी इलाका में आधिबाशियों के इस बाहूल ले इलाका में उपस्तित सारे भाईयों और वहनों और पत्रकार मित्रों मैं खुद को सुभाग्या साली मानता हूँ आज कि इस पवीत्र दिबस में भारत सरकार की दोरा मानन ये प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार के दोरा अभी जो नई योजना सुरू हुई है प्रधान मंत्री उज्जला योजना की नाम पे जिसकी लोकारपन एक मई को शुएंग प्रधान मंत्री जी की कर कमल पे उत्तर प्रदेश के अंदर हुई बल्या में हुई आज उसकी काम उसकी सेबा इस पवित्र भूमी से सुरू हने वाला है भारत की साधिवाशी भुकन से सुरू हने वाला है गरीबों के लिए ये कारकरम आज से गुजराट, राजस्तान, मध्यपरदेश इन तीनों राज्यों की सीलाका में सुरू होगी हम लोगों की सुभागय है पार्टी के राष्ट्री अद्यक्षा, अमिद भाई ने समय दिया और उनकी करकमल पे उनकी नेतुर्तों में आज इस कल्यान का रियोजना सुरू होगी यह और एक सुभागय की विशे हम लोगों के लिए तीन प्रदेश के सनमानन या मुख्यमंत्रिगर्ण, अनादी बिन पटेल जी, बसुद्धर राज शिंद्या जी, सिवरा सिंग चोहान जी, इन तीनों की गरिमा मैं उपस्तित, भारत सरकार की होसला बढ़ाती है, मानन प्रदान मंतरी जी की नेतूर्ट्व में चलने वाले लोक खल्यान का योजना की आज हम लोग साक्षी बनने वाले हैं, मित्रों मैं तमाम नेतूर्ट्व की अंदर और आपके बीच में दिवार नहीं बनना चाहता हूँ, लेकिन दो तिन विशे आपके सामने उल्लेक करना चाहता हूँ मित्रों दुनिया की अंदर अगर हम हिसाब करें हिसाब जोड़ें तो ग्यास दुनिया में जितनी सारे उर्जा खपत होती है उसकी 24 प्रतिसद ग्यास ग्यास से होती है बिजली कोईला से बनती है बिजली ग्यास से बनती है घरेल विंधन बिजली से भी चलती है ग्यास से भी चलती है पानी से भी जल विदूत उत्पादीत होती है परिबहन पेट्रोल डिजेल से चलता है मित्रों अगर दुनिया की सुर्जा की खपत को हिसाब करे 24 प्रतिसद खपत ग्यास से होती है अगर भारत को उसके साथ में तुलना करता हूँ भारत में समूचे देश में 70 साल की आजादी के बाद 7 प्रतिसद की ग्यास खपत होती है उर्जा में 7% ग्यास की योगदान है मित्रो अगर मैं गुज्राट को हिसाब करता हूँ गुज्राट को मैं अनुद्यान करता हूँ समिक्षा करता हूँ मैं आपके सामने एक सहर्स एक सुचना उल्ले करना चाहूंगा बताना चाहूंगा गुज्राट दुनिया की आभरे से भी आगे है गुज्राट के अंदर 25 प्रतिसद ग्यास खपत होती है मित्रो ये माननिय आज की देश की प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी की कुशल नेतृत्व की यही प्रमार है जो आज हम देश में लागू करने वाले हैं मित्रो अभी प्रधान मंत्री जी को हम सुन रहे थे भारत की गरी बिलाका में अभी ग्यास नहीं पहुंचिया घर में ग्यास नहीं पहुंचिया माताओं को लकड़ी उठाने के लिए जाना पड़ता है उपले बनाना पड़ता है अनेक कस्ट सहना पड़ता है बारिसों में तो और दिकत बढ़ जाती है गर्मी में तो और दिकत बढ़ती है जाड़े में तो और दिकत बढ़ जाती है सिर्फ जंगल जाना नहीं बिच्छु की डर है साब की डर है कीडा की डर है अन्य सामाजिक समश्याओं की भी चिंता है महिलाओं की स्वास्ते एक अलग विशे है बच्चों की स्वास्ते एक अलग विशे है गर में जो बुजुरुक रहते हैं अंजाने में ओ भी घरेली दुआं से प्रभावित होते हैं क्या मित्र कल्यानकारी सासन की ये जवाते ही नहीं बनती हैं उनकी जिंदेगी को बेहतर बनाए काल भी में जब गुज्राट के अंदर उत्रा एक पत्रकार मित्र ने पूछा कि दुनिया के अंदर तेल की भाव घ हटा में काल उनको उत्तर नहीं दिया में मेरे ने तुर्तों की सामने आप सब की सामने निष्ची द kings में मोधी जी सरकार की एक मंत्री की नाते उत्तरद आई हूँ मैं आज उत्तरद ने चाहता हूँ मित्व दुनिया के अंदर तेल की भाव घटी हमने पचास साथ प्रतिसद ग्रहाकों को भेजा बाकी कुछ पैसा बचाया गरीबों की कल्यान के लिए बचाया उनकी स्वात सेवा के लिए उनकी सिक्षा के लिए बचाया सिंचाही के लिए बचाया पीने की पानी के लिए बचाया रोड रास्ता के लिए बचाया मित्रो ये पैसा बचाके आज भारत सरकार आने वाले तीन साल में देश की अंदर पांच करोड गरीब महिलाओं की घर में सरकारी साहता से ग्यास प पहुंचाएगी जिसकी वादा जब पहली बार मोदी जी सरकार में पहुंचे दिल्ली के अंदर उन्हें पहला भासन दिया था जो जरकार आपके आसिरिवाद से बनी थी अगर गुजराट के गरीब आसिरिवाद ना करते अगर रास्तान के गरीब आसिरिवाद ना करते अग मित्रों मोदी जी ने तब भी वादा किया था कि मेरी सरकार गरीबों के लिए समर्पीत रहेगी मित्रों ये भासन नहीं था ये नारा नहीं था इसको साकार करना था आज मोदी जी की सफल ने तुर्तो इसको साकार किया है सरकार की तीजोरी में पैसा देके अरे कॉंग्रेश पुराने सरकार की रास्ता सरकार की तीजोरी की पैसा देश की बाहर चली जाती थी आज मोदी सरकार के अंदर तीजोरी की पैसा गरीब की जोपड़ी तक पहुंचेगा सिलिंडर की रूप में पहुंचेगा मित्रों इस पवित्र काम में आप लोगों की सहयता चाहिए योग एक करोर लोगों ने ग्यास अब चिरी छोड़ा है कि इसकी महात्रा आने वाले दिनों में बढ़ना चाहिए और जो गरीब छोड़ेगा, जो गरीबों के लिए छोड़ेगा ये गरीबों की घर तक पहुंचाये जाएगा गुज्राट के अंदर भी मैं आने वाले दिनों में रास्तान जाके अलग हिसा दूँगा मज्जपरेश जाके अलग हिसा दूँगा मैं गुज्राट के आंकड़ा देख रहा था गुज्राट में आने वाले दिनों में हम LPG Connection 25 लाक घरों में पहुंचाएगे सरकारी साहता में पहुंचाएगे उसके अलबा 15 लाक सहर की घरों में उगांधी नगर हो अहमदाबाद हो बड़ोदा हो नवसारी हो सूरत हो ऐसे सारे सहरों में जहां पाइप से ग्यास पहुंची है ऐसे और पंद्रा लाख घरों में ग्यास पहुंचाएंगे मित्रो आने बाले दिनों में गुज्राट की मावेहनों की सेवा के लिए गरीबों की सेवा के लिए आदिवाशियों की सेवा के लिए 25 लाख में LPG Connection जुड़ेगा और 15 लाख Connection सहरों में जुड़ेगा 40 लाग परिवारों को 40 लाग माताओं की जिन्देगी में सहुलियत आए सच्छत आए उनकी स्वास्त ठीक रहे उनकी कामकास ख्यमता बढ़े इसकी प्रतिबधता भारत सरकार की पास है गुज्रार सरकार की पास है हम दोना सरकार मिलके पोडोशी राज्य या आदिवासी इलाका ये पिछड़ा इलाका इसको आज आदी की 70 साल में लंबा समय जिन्नोंने सासन किया अन्नेखा किया घड़िया लिया आसू बहाया उसको आज हम जिम्मे मारी लेते हैं भरपाई करने के लिए मैं आप सभी के पास आभार प्रकट करता हूँ भारत सरकार की इस महतो पुनकारेक्रम में प्रधान मंत्री उज्जोला योजना में सामिल होने के लिए तमाम मंचस्त नित्रुमगन को मैं आभार प्रकट करता हूँ आशिरवाद करने के लिए धन्यवाद भारत माता कीचाई बहुत बहुत शुक्रिया आदर्णिय मंत्री स्री दर्मेंदर पदान जी आपका अब मैं अनुरोदन करूँगा हमारे राजिस्तान के आदर्णिय मंत्री स्री वसुंदरा जी राजे को आपके उत्वन्तर के लिए और उनके पहले मेरा अनुरोद है हमारे डिर्ड डिरेक्टर पुपादियाई साब को राजेस्थान सरकार के आदर्णिय मंत्री स्री जीतमल जी खांट पदारे हैं तो आप इनका अभिवादन करें और मेरा नमर अनुरोद और निवेदन है राजेस्थान के आदर्णिय मुख्य मंत्री श्रीमती वसुंद्रा जी राजे जी को राजस्थान ना आधनिया मुख्य मंत्री स्री वसुंद राजी राजे थी आपने मार्ग दर्शन प्रेना संदेशां वडिये भारतिय जन्ता पार्टी के राष्ट्रिय अध्यक्ष आधर्निय आमित्शा जी मध्यप्रदेश के मुख्य मंत्री आधर्निय शिवराज सिंग जी भारत सरकार के पेट्रोलियम और गैस के मंत्री आधर्निय धर्मेंद्र प्रधान जी शिक्षा मंत्री और दाहोच शेत्र के प्रभारी आधर्निय भूपेंद्र जी चुडासमा भारती जन्ता पार्टी के गुजरात के प्रदेश अध्यक्ष श्री विजेभाय रुपानी जी प्रदीप सिंग जाडेजा जी, कानून के राज्यमंत्री जी, श्री परमार जी, श्री मोरी जी, श्री बज्जु भाई जी, गुजरात प्रदेश के राज्यमंत्री गण राजस्तान से आई हुए श्री जीतमल जी खाट, हमारी राज्यमंत्री, श्री अर्जुन मीना और शीमान शंकर जी नीनामा, दोनों हमारे सांसदगन उदैपूर और बासवाड़ा डूंगरपूर के, श्री धन सिंग जी रावत, श्री भीमा भाई, दोनों हमारे विधायक बहासवाड़ा के कुशलगड़ के और भारती जनता पार्टी के बहासवाड़ा के जिला धक्ष श्री मनु और पटेल जी मेरे सामने बैठे हुए मेरे मंच के उपर बैठे हुए मानिय सब जन प्रति निदिगंड गुजरात के और मध्य प्रदेश के सांसट गर्ण और प्रदेश से मध्य प्रदेश से और यहां गुजरात से सब यहां एकट्टा हुए हैं उन सब को सबसे पहले में प्रणाम करना चाहूंगा साथ साथ आज के दिन मैं धन्यवाद देना चाहूंगी हमारे लोकपुरिय, आदर्णिय, प्रधान मंत्री जी शी नरेंद्र मोधी जी को जिनोंने हमारी गरीब महिलाओं की मुसीबत को मान कर समझ कर आज रसोई गैस का इतना बड़ा तोफा उनको दिया है ये शुर्वात उत्तर प्रदेश के बलिया में हुआ जरूर था परन्तु आज इतनी संख्या में आई हुई तीनों प्रदेशों की महिलाओं जिनके बीच में आप इस गैस की सोगात देने जा रहे हो वो इस शन को मैं नहीं समझतियों की कभी भूल पाएंगे मैं आज आदर्णिय अमित भाई जी को और साथ में श्री धर्मेंद्र प्रदान जी को भी बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ जिनों ने प्रदान मंत्री जी के इस सपने को जमीन पे लाने का काम किया है और इतनी बड़ी संख्या में महिलाओं को मजबूत करने का काम किया है मैं मद्ध प्रदेश के जनजन के मामा श्री मानिय शिवराज सिंग जी को बधाई देना चाहूँगी परन्तु एक दूसरे कारण से आज इस मंच पे वह भी हम सब के साथ उपस्तित हैं परन्तु भाई साब मैं आपको कहना चाहूँगी कि हमारे कारिक्रम जो भी होते हैं वो इश्वर के आशिरवाद के बिना कभी पूरा हो नहीं सकते हैं और हम सबने इस चीज को माना है और आज जिस तरीके से सिंगस्त के माध्यम से आपने अमरित बरसाया है हमारे पूरे देश के अंदर मैं इस महा कुम्ब के अंदर जिन जिन शद्धालों ने जाके दर्शन किया है उन्होंने सबने आपकी इस व्यवस्था को सराह है और मैं नहीं मानती हूँ कि आने वाले समय के अंदर वो बहुत दिन के लिए इस चीज़ को भूल पाएंगे ये एक बहुत ही एतिहासिक चीज़ है और मद्दे प्रदेश ने एक एतिहासिक तरीके से इसका शुबारम और पूरा करने तक के कोशिश की है पूरे देश के अंदर आपकी तारिफ हो रही है और मैं मानती हूँ कि छोटे बड़े काम तो बहुत हो जाते हैं परन्तु यह ऐसे काम को आपने किया है जो दिल में जाके बैठने वाली है और लोग इस चीज़ को को का मिलेगा और सबने मुझे बताया है कि आप आराम से कर सकते हो हाँ आपको कोई पीडा नहीं होगी पर इसलिए मैं भी आपको इसकी धन्यवाद देना चाहती हूं आनंदी भाइन जी के नेतृत में विकास के नए कीरतिमान चुआ है यहां गुजरात के अंदर बार बार मैं याद करती हूँ नरेंद्र भाइजी के सपने को जो जब हम लोग सब मुख्यमंत्री हुआ करते थे साथ में वो हम लोगों को बताया करते थे उस समय का जो सपना था उस समय का जो विजन था उस विजन को आगे ले जाने का काम बहुती सुन्दर तरीके से आज आरंदीवेन ने किया है और गुजरात ने विकास की नई उचाईयों को छूँने का काम किया है मैं आज आपको आपके पूरे मंत्रीगंड को और यहां उपस्तित गुजरात के सब भाईयों को बहुत सारी बधाईयां देना चाहती हूँ तोकि मैं समझती हूँ कि यही है जो आगे चलके भारती जनता पार्टी की सशक्त नीव रखने में काम्याप रहेगी दाहोत को तो मैं अलग से धन्यवाद देना चाहती हूँ मैं तो दो कारण है आज इस पवत्र भूमी को हम तीन तो जुड़वे भाई तीनों लगे-लगे-लगे हैं यहां गुजरात भी हैं मद्रप्रिदेश भी हैं और राजस्तान भी हैं बी-पी-ल परिवार की हमारी महीलाओं को यहां हम लोग result ने जोड़ने की कोशिश की हैं हम लोग खाली जुड़वा बॉर्डर से नहीं हैं मैं समझती की हम लोग दिल से एक दूसरे की जुड़वा हैं और एक दूसरे की मदद करने में हम कभी पीचे नहीं उठें। मैं याद करूँगी कि आदर्णिय प्रिधान मंत्री जी जब मुक्य मंत्री थे तो उन्होंने नर्वदा की सौगात राजस्थान को दिया था। और इसलिए आनदी बेंजी मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आज लाखों लोग उस नर्वदा पानी का मने अपने छेत्र के अंदर उप्योग करते हैं तो उस समय आप लोग सब को याद करते हैं। भाई भाई तो हम और शिवराज जी भी हैं क्योंकि हम तो कई पानी सिस्टम्स ऐसे हैं जिनको शेर करते हैं। ये दाहोद की वजह से आज मुझे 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 मुखा मिलने वाला है। उसके लिए मैं आप सब को धन्यवाद देना चाहती हूँ। एक कारण और भी है मैं आप लोगों को बताना चाहूंगे। राजस्थान के लाके में आपको मालूम है कि हम सब प्यासे हैं। हम लोगों को बड़ी मुसीबत होती है पानी की। 15 साल या 11-12 साल पहले मैंने इंडिया टुड़े का एक अकबार उठा के देखा था। तो मुझे याद है उस समय एक लेख था जिसमें दाहूद और पंच महल के अंदर पानी का किस तरीके से एक चेंज हुआ है। इसके बारे में एक लेख लिखा था। मैंने तुरंट ही पता करने की कोशिश की कि कौन है जिसने दाहूद की जिंदगी को बदलने का काम किया है। गुजरात की सरकार तो पूरी तरह से लगी हुई थी। परंतो मैंने फिर फोन करने के बाद यह पता किया कि यहां एक NGO है जिसका नाम है सद्गुरू फाउंडेशन जिदके जगावत जी ने यहां इतना बड़ा काम हमारे सब ट्राइबल भाईयों के बीच में किया है। मैंने उनको फोन लगाया, उनको राजस्थान में ले गई और इसलिए मैं आपको दन्यवाद देना चाहती हूं कि बासवड़ा के अंदर, जालावड़ के अंदर, डुंगरपूर के अंदर इतना अच्छा काम हुआ है कि जब भी मैं वो वाटर, बॉडिस को देखने जात जो जुडाओं है, वो बना ही रहेगा, मैं आज के दिन याद करती हूँ, 2003 के अंदर मारी परिवर्तन यात्रा थी, 2013 के अंदर सुराज संकर्प यात्रा, और इन यात्राओं के द्वारे, द्वारा मैंने राजस्थान का चप्पा चप्पा देखने का मौका मुझे मिला है यही बाच जो आज पधायन मंत्री जी ने हम सब के सामने इतने जोरदार तरीके से लगातार रखी है, वो देखने को मुझे मिला और मैं अचंबे में रह गई क्योंकि जब मैं दौरे पे थी उदैपूर डिस्टिक्ट में तो भोजन करने के लिए मैं छोटे से गाओं में गई थी जब मैं उस जोबड़ी के अंदर घुसी, तो भाई और भेनो कुछ दिखी नहीं रहा था, अंधेरा था और मैंने उस चूले से ये पता किया कि वो खाट कहा रखा हुआ है, चूले से मेरे को ये दिखाई दिया, उसकी जो लपट थी, उससे दिखाई दिया, कि वो महिला कहां बैठी थी और उसके साथ चब मैं बैठी, तो मेरे आख में पानी आ गया, दूए की वज़े से मुझे खासी आ गई, और मैंने एक मिनिट के लिए सोचना शुरू किया, कि इसने तो जिंदगी निकाली है उसके अंदर, उनकी मदद किस तरीके से की जाए, किस तरीके से इस नार्किय जीवन से उसको निकालने का हम कोशिश कर सकते हैं, आज हमारे प्रधान मंत्री जी ने पहले ही उस चीज़ को सोचा, क्योंकि उन्होंने हमेशा गरीबों के साथ जुड़के, गरीबों के इस बात को आगे बढ़ाके, उसको मिटाने की कोशिश में कोई कमी नी छोड़ी है आज ये फिर से इतना बड़ा काम आपके सामने हुआ है, और मुझे याद है कि जब मैं 2013 के अंदर सुराज संकल्प में खंडार जिले से निकल रही थी, तो सवाए मादूपुर के खंडार इलाके से निकल रही थी, तो एक महिला ने मुझे अपने घर में बुलाया और रो पर इंतु मैं ये कहना चाहूंगी कि आदर निया धर्मेंदर जी से मैंने बात की और मैंने कहा कि हमारी राजस्तान की महिलाएं, आपके गुजरात की महिलाएं, मद्देप्रदेश की महिलाएं भी आएंगी, तो उसमें इस एक महिला रगुनाथी को भी, अगर आप गैस क कुपन दिलाने का काम किया है, ये बिल्कुल सही है जो प्रधार मंती जी कह रहे हैं, क्योंकि मैं भी MP कई साल के लिए थी, उन्होंने बिल्कुल सही कहा, कि LPG कनेक्शन मिलता ही नहीं था, LPG कनेक्शन के नहीं लाइन लग जाती थी MP के घर के, सांसत के घर के सामने, और जैसे उन्हें ने कहा, खाली 25 कूपन मिला करते थे, हम इस दुविधा में पढ़ते थे, कि हम किसको दें और किसको नहीं दें, स्कूल किसको भेजें और किसको नहीं भेजें, आज वो परिस्टियां बदल गई हैं, और आप सबको बदलती हुई परिस्टि दिखाई दे रही है, और मैं आप लोग सबको कहना चाहती हूँ, कि ये बदलाव आया है, तो ये उजवला योजना जैसे की वजह से आया है, लोगों की जिन्दकी के अंदर, गैस कनेक्शन और ये सब चीज़ें पहुचने से, आपके गाओं के अंदर स्वच्चता की बात को ले जाने का काम से, ये बदलाव आप लोग सबके आने का, मैं आज के दिन आपको एक इतना ही कहना चाहूंगी, वाके में हमारे पार्टी के बीच में और कॉंग्रेस के पार्टी के बीच में बहुत बड़ा फर्क है, बहुत बड़ा फर्क है, और सच्चे अर्थों में अगर गरीबी मिटानी है, तो ऐसी योजनाओं को लोगों के बीच में लाने का काम हमें सब को करना चाहिए फरक हमारी दोनों पार्टी में यही है एक तो वो पार्टी है जो गरीबी हटाओ की बात करती है और एक वो पार्टी है जो अपने इरादों को जमीन पे लाने का काम कर लाके और गरीबी वाके में हटाने का काम करती है यह फरक ह कि हमको आपके लिए ये पैसे देने हैं और याद करके वो जाते हैं क्योंकि उन्हें मालूम है कि हम चुनाव के अंदर पिर वापस नहीं आएंगे तो जो सरकार हमारे पीछे आती है उसके उपर बोज डाल दो क्योंकि हमें अपने वाइदों को पूरा करने की कोई उमीद है ही नहीं करने वाले ही नहीं है कभी साथ साल से किया नहीं है और आगे कभी करने वाले भी नहीं हमने अपने इस इरादे को बदलने के लिए जमीन पे लाने के लिए भामाशाय योजना राजस्थान के अंदर चलाने का काम किया हमने यह याद किया कि 234 के अंदर अगर हम ऐ पैसा ऐसी योजना सब के बीच में ला देते हैं जिसमें सीधे उसके बैंक अकाउंट में उसका पैसा जला जाएगा तो इससे बड़ा और कोई काम हो नहीं सकता है हम चाहते थे कि हमारी महिला सर्शक्त हो जाए अब थोड़ा सा बैठ जाओ ऐसे कोई बात नहीं हुआ आप हम चाहते थे कि इस भामाशा योजना के द्वारा हमारी महिला सर्शक्त हो जाए और इसलिए जो योजना हमने जनता के सामने रखी उसने BPL परिवार BPL परिवार की वो महिला जो महिला बिलकुल गरीब है उसके प्रोचसाहन राशी के नाम से उसके बैंक अकाउंट के अंदर 2000 रुपे देना और सब सरकारी जो भी पैसे हैं उसके बैंक अकाउंट के अंदर चले जाए ऐसी स्थिती लाने की हमने कोशिश किये हमने कोशिश इसलिए भी की कि मुझे याद है कि चुनाओं के अंदर मैंने राजीव गांदी को एक समय में सुना था उन्होंने ये कहा था कि एक रुपे मेंसे अगर 15 पैसे गाओं के अंदर पहुच जाते हैं तो बहुत बड़ा काम हो जाता है यही फिर मैंने राभूल गांदी को सुना कहते हुए वो तो और बढ़ चड़ के बोले कि 10 रुपे मेंसे 10 पैसे पहुच जाते हैं तो बहुत बड़ा काम हो जाता है हमारी सरकारों ने ये बता दिया कि 10 पैसे नहीं 15 पैसे नहीं पूरा रुपिया हम अपने बैंक अकाउंटों के द्वारा महिलाओं के अकाउंट के द्वारा राजस्तान में और गरीबों के अकाउंट में हमारे पूरे देश के अंदर हम वो पैसा डाइरेक्ट बिना एक पैसा अधर उधर जाने के उन गरीबों के अकाउंट में भेजने का काम हम करेंगे और हमने करके दिखाया अलग अलग स्टेट्स के अंदर आपको ये देखने को मिलेगा कहीं चले जाओगे तो आपको मालूम पढ़ जाएगा कि कितना बड़ा काम हुआ है पचास साल निकल गए भाईयो और भेनो आपने गुजरात के अंदर पंद्रा साल के अंदर देख लिया कि कहां से कहां गुजरात चला गया पंद्रा साल में आपने देख लिया मद्यप्रदेश के अंदर कि कितने जल्दी मद्ध प्रदेश बदल गया जिस पार्टी को पूरे पचास साल मिले है आप समझो कि अगर वो चाहते तो कितना बड़ा बदलाओ इस पूरे देश के अंदर लाग सकते थे परन्तु वो चाहते नहीं थे इन्होंने पचास साल अपने जेब भरे इन्होंने पचास साल लोगों के बीच में दिवारे खड़ी कर दी इन्होंने पचास साल लोगों को लड़ाने का काम किया इन्होंने पचास साल वोटों की राजनीती की और इसका ये अंत्रुआ कि आज भारत उस गरीबी में हैं ये प्रदेश हैं जिन प्रदेशों ने आगे जाने का काम किया है और इन प्रदेशों की वज़े से और हमारे प्रधान मंत्री जी की वज़े से मुझे विश्वास है और इस देश को विश्वास है कि आने वाले समय के अंदर भारत उस उचाई पे जाएगा जिस उचाई को हमने अपने शास्त्रों के अंदर उसके बारे में पढ़ा था मुझे विश्वास है कि हम वहां तक पहुंचने का काम करेंगे परंतु प्रधान मंत्री जी कोशिश करेंगे, अमित भाई भी कोशिश करेंगे, आपके मुख्य मंत्री भी कोशिश करेंगे, पार्टी भी कोई इधर से उधर पूरे काम में जुटेगी, परंतु जब तक ये पूरी सेना, जात पात को छोड़के, मजब को छोड़के, जब तक ये पूरी सेना, प्यार से उनके पूछे पीछे नहीं लड़ेगी, तो हम कितना भी कर लेंगे, हम उस उचाय तक नहीं पहुच पाएंगे, यह काम मुश्किल का है, परंतु यह काम होना है, कौन सा देश है, जो भारत के आगे चलेगा, यह 21 सदी के अंदर, मैं चनोती देती हू हम सब एक साथ अगर मिलेंगे, तो हमारा प्रदेश, हमारा देश जरूर आगे बढ़ेगा, यह पूछने की बात है, मैं आपसे यह पूछूंगे आज, चुनोती का है काम, परंतु चुनोती के लाइक हम सब हैं क्या, चुनोती ले सकते क्या, अगर चुनोती आप लोग ल आज को बताऊंगी कि आज के दिन अकेले राजस्थान के अंदर एक करोड अठारा लाग परिवार और चार करोड चौदा लाग व्यक्तियों का नामांकन हो गया है, और उनके बैंक अकाउंट्स के अंदर दो हजार पचास करोड रुपया हम लोगों ने भेज दिया है, य अगर आप जंधन की बात करोगे, आधार की बात करोगे, पूरे देश की बात करोगे, तो अगर राजस्थान में इतना हो गया है, तो यह सोचो कि पूरे देश के अंदर कितना हुआ है, इन सब चीजों को और इतनी अच्छी स्कीम्स हैं, उनको सब को आगे ले जाने का का अगर हम करेंगे तो मैं वान्ती हूँ कि आने वाले समय के अंदर हम यह बनाव लाने में पीछे नहीं rहेंगे मैं फिर से आज के दिल कि आनेंदी बेन जी आपको थन्यवाद देना चाहती हूँ एक में बहुत सारी धन्यवादаете न चाहती हूं प्रधान जी को कि आपने हमको अफसर दिया सभी माता और भेनों को मैं बहुत सारी बधाईयां देना चाहती हूँ कि ऐसे मौके पर ऐसे एतिहासिक मौके पर आप लोगों के बीच में आने का मुझे मौका मिला मैं विश्वास आपको दिलाना चाहूंगी कि जिस स्कीम को प्रधान जी और अमिट जी इनको आप लाए हो हम अपने प्रदेश के अंदर हमारे चार डिस्ट्रिक्स जिसमें दुंगरपूर, बासवड़ा, उदेपूर, प्रतापगड है हमने उनको GIS मैपिंग कर रखा है और इन चार डिस्ट्रिक्स के अंदर हम इस कोशिश में करेंगे कि पहले चरण के अंदर सब की GIS मैपिंग अच्छी तरह से हो जाए और सब को जो गैस आप भेज रहे हैं वो सही तरीके से मिले ये फर्स्ट फेज में आपने को हमको दिया है इन चार डिस्ट्रिक्स के अंदर हम इसको पूरा करके देंगे ये मैं आपको विश्वास दाना चाहती हूँ और फिर मैं आप सब को धन्यवाद देना चाहती हूँ इतनी संख्या में आप लोग सब यहां आए और उन सब को जिनको आज गैस कनेक्शन मिलेगा वैसे तो पांच-पांची उपर आएंगे पर इन तो हजार-जार के नमज में जिनको मिलेगा उन सब को मिरी तरफ से बहुत सारी बधाई क्योंकि मैं जानती हूँ कि गैस आपके घर में आएगा तो जिन्दगी बदलेगी जरूर और यह तो पहला ही कदम है ऐसे बहुत सारे कदम हमारे प्रधानमंती जी ने लिया है और मुझे विश्वास है कि आपको यह देखने को बहुत जल्दी मिलेगा सब को बहुत सारा धन्यवाद और बहुत सारी बधाई है बहुत बहुत शुक्रिया हमारे राजिस्तान के आदेनिया मुख्यमंत्री माननिया वसंद्राजी राजे जी का मैं नमरा अनुरोद और विंती करूंगा हमारे मध्यप्रदेश के आदेनिया मुख्यमंत्री श्री सिवराज सिंग जी चोहान साब से आपके प्रेना संदेश के लिए आदेनिया मुख्य मंतरी जी मध्य प्रदेश स्री सिवराट स्री जी चोहान सब बोलिये भारत माता की जोर से गुजरात की धरती है ये भारत माता की गुजरात की जनता की कारिकम में आए बेहनों भाईयों की और हमारे प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी की मन पर विराजबान आज के कारिकम के मुख्य अध्धी भारती जन्ता पारिटी के राष्टी अध्यक्ष जिनके नेत्रत्व में पारिटी लगातार आगे बढ़ रही है और मैं आज ही आपको यह सुचना दे रहूं कि अमित जी है जिनके नेत्रत्व में पहली बार हर्याना में भाज़पाने सरकार बनाई महराश्ट में अकिले सरकार बनाई जम्बु कस्वीर में सरकार बनाई जारखंड में सरकार बनाई और उन्नीस तारीक को पहली बार आसाम में भारती जनता पार्ट की सरकार अमित जी की अद्धक्षता में बनेगी ऐसे हमारे राश्टी अद्धक्ष आदनी अमित साहजी जिस विभाग का ये कारिकम है और प्रधान मंत्री जी ने जिन को ये महत्मून काम सुपा है गरीबों तक गैस के सिलेंडर मेहनों तक गैस के सिलेंडर निसुल पहुंचाने का इस विभाग को वो नई उचाया दे रहे हैं मेरे मित्र धर्मेंद्र प्रधान जी गुजरात में जो विकास के माध्धम से आनंद की बरसा कर रही है वैसी गुजरात की ये सस्वी मुक्षमंत्री और मैं जानता हूँ कि मानी नरंद्र मोदी जी के बाद मुख मंत्री बनना कितना कथिन काम है क्योंकि उनके नितरत में गुजरात कैसे आगे बढ़ाए लेकिन उस काम को बखुवी कर रही हमारी बेहन आनंदी बेहन पटेल जी और राजिस्थान की वसंधरा में प्रिगतिय और विकास को लगातार आगे बढ़ाने का दायत सफलता के साथ निवा रही है नए प्रतिमान खड़ी कर रही है हमारी वहन राजिस्थान की सस्वी मुख मंत्री आदर्नी अवसंधरा राजे जी मन्ज पर विराजमान आदर्नी भूपेंद्री जी प्रभारी मंत्री जी पारिटी के प्रदेश के अध्यक्ष आदर्नी विजे जी प्रदी जडेजा जी परमार जी मौरी जी बच्ची वाहु जी सभी साथी निता पदाधिकारिगन मदप्रेश के जहागवा के जिलात देक्ष दौरत जी और इस बिराज जनसभा में उपस्ठित मेरे बहनों आप सबको दोनों हाजोल के मैं प्रणाम करता हूँ आप सबको नमसकार करता हूँ सच मुच में इस गुजरात की धरती को प्रणाम यह ऐसी धरती है कि जिसने एक नहीं अन्यकों महापुरसों को जन्म दिया है महात्मा गांधी सरदार बल्लबहाई पटेल और दुनिया मे जिनकी बाद सबसे जादा सुनी गई धान से सुनी गई महात्मा गांधी से सबसे पहले और आज मुझे कहते हुए यह गर्व और प्रसनिता है कि सारी दुनिया आज भारत के प्रणामंत्री नरेंदर मोदी जी को धान से सुन रही है जब वो गुजरात के मुख्यमंत्री तो देश उनमें प्रणामंत्री ढूलता था और जब वो भारत के प्रणामंत्री हैं तो देश पूरी दुनिया उनमें वेस्विक नेता को देख रही है ऐसी यह गुजरात जिसने एक नहीं यहने को अभी वसंद्रा वेहन जी मद्द्देश की तारीफ कर रही थी लेकिन म के चाएता हूँ कि कही काम हमने राजिस्तान से सीखते हैं और कई काम में हमने गुजरात का अनुसरन किया है गुजरात से हमने सीखा है उन कामों का विस्तार से ब्यौरा देने कास समय नहीं है लेकिन सच मुझ में कभी पंडित दिंद्याल उपाद धायजी ने कहा था मानब जीवन का अंतिम लक्षे परमात्मा की प्राप्ति भगवान की प्राप्ति वो कैसे मिलेगा तुरों का मैं नहीं जानता कि माल की कंद्राओं में रहके घंगोर तपस्य करोगे तो भगवान प्रसंद हो के दर्संद देगा कि नहीं देगा लेकिन मैं अच्छी तरह जानता हूं कि अदि दिनों की सेवा कर ली दुख्यों की सेवा कर ली अरे अगर गरीबों की आँखों के आशु पहुंच दिये त आफ़ छात नाराइन दिखाई देगा और इसलिए भहारती जनता पायर्टी ने कहा कि हमारे लिए तो दरतर ही नाराइने जनतई जनार्दाने इसकी सेवा कर ली तो समझो भगवान की पूजा हो गई ये प्रसंद तो समझ लो बो पक्रसंद और मेरे बेहन और भाइयो भा गरीब से गरीब का बैंक खाता अगर खोला तो प्रधान मंतिरी नरेंदर मोधी जी की सरकार ने उनके नेत्रत में खुलवाने का काम किया बीमा की दो दो योजना है भगवान ना करें कभी दुर घटना हो कभी कोई ऐसी आपत्ति का सामने करना पड़ें लेकिन यो दुनिया किसी बीमा योजना एक अद्भूत योजना कांग्रेस के जमाने में जो बीमा योजना थी वो केवल बैंक के लोन का बीमा करती थी अभी हमारे प्रधान मंत्री नरेंदर वोदी जी जो सही अर्थों में किसान की फसलों का बीमा कर रहे हैं और इसकी विसेस्ता है कि जितना टने के बाद खेत में या खलियान में भी फसल खराब हो गई donc उसका भी भी-मा किया जाएगा और किसान को किसी भी कीमत पर बरबाद नी होने दिया जाएगा ये चमतकार किया तो नरैंद्र मोदी जी ने किया मैं बाकी योजनाव का जिकर नहीं करूंगा लेकिन आज का ये कायरकम मेरी बेहने में देख रहा हूँ, बेहनों का एक तरह से समुद्र उम्ड़ा हुआ है, और पुरधान मंत्री जी ने जो मारमुट बात कई, हम भी जानते हैं, वसुंद्रा जी भी जानती है, आनंदी बेहन भी जानती है, सारे नेता जानते हैं, क्यो हवा मुझे बाहर जाती है तो उतने धुआ फैंफ़ों के अंदर चला जाता है अब प्रधान मंत्री जी ने बताई है कितना धुआ फैंफ़ों के अंदर जाता है आंख में पानी फैंफ़ों में धुआ स्वास्थ खराब हो जाता है और पूरी जिंदगी कई बार बेहन खास अब निस्तुल्क मिलेगा एक दो लाख लोगों के नहीं पांच करोड बेहनों को मिलेगा इससे बड़ा उपहार बेहनों के लिए कोई हो नहीं सकता जो हमारे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी ने दिया है और इस कारण मैं उनका अभिनंदन करता हूं सच में मैं उनका स दूर नहीं है जब दुनिया में नंबर एक के स्थान पर अगर कोई पहुँचे गा तो हमारा भारत पहुचे गा हमारा हिंदुस्तान पहुचे गा और वो दिन लाने के लिए भारती जंता पार्टी की सभीराज सरकारें अपनी अपनी तरफ से बहतर काम करने की कौसिस कर मैं आप सबको लंबी बात ना कहते हुए आप सबको निमंतर देता हूं वसंद्राजी ने कुम्भ की बात कहिए अमिद भाई मां होके आए नर्मदा जी का जल पहले मोदी जी सावर मती में लाए तो मैंने भी सोचा सिवराज तू क्यों चूक रहा है मत चूके चौहान तू भी नर्मदा के पानी को छिप्रामया में लेया हम नर्मदा जी के पानी को लिफ्ट करके छिप्राजी में लेके आए हैं अमिद भाई उस सुद्ध और पवित्र जल में इस्तान करके आए हैं संतों के साथ अमिद भाई का वो कारिकम भी एक नया इतिहास रच गया दलित सं तो होंगे उनको महा मंदले स्वर बनाने का काम जूना अखाडा करेगा वो कारिकम नया इतिहास रज़ गया सच मुच में मैं आप सबको भी निमंतरन देता हूँ आईए महकाल महराज की नगरी में आईए छिप्रा मया में डुप की लगाईए पुन्न का लाब कमाईए आप फिर से प्रधान मंतरी के जो अभियान है स्वच्छता का अभियान हो बेटी बचा बेटी पढ़ा अभियान हो या बाकी अभियान हो जैसा वसंदरा जी कह रही थी उन सब को समाज को मिलके सफल बनाना है कर प्रधान मंतरी जी उज्जैन में थे विचार कुंब का समा पूरी दुनिया को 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 पूरी दुनिया क चारों तरफ बांदियो दोनों मुठ्टी और मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की बहुत-बहुत धन्यवाद प्रणाम नमस्कार बहुत-बहुत शुक्रिया आदेनिया मुख्यमंत्री स्री श्रीवरा सिंजी चोहन साव अपका नम्र रिवेदन अनुरोत करिशु गुजरात राजे नामानेने मुख्यमंत्री स्री स्रीमति आनन्दी बेन पतेल सहीब ने आपना प्रेना संदेश ने मागदुशन माटे आधेनिया मुख्यमंत्री स्री स्रीमति आनन्दी बेन पतेल सहीब आपना प्रदान मंत्री द्वारा उज्वला कार्यक्रम नो आयोजन गुजरात मा करवा माटे आपने सौने निमंत्रण आपी आने आजे प्रदान मंत्री द्वारा कार्यक्रम नो आपनी वच्चे आपना आज गुजरात ना सपूत आने राष्ट्र ना भारतिय जन्ता पाटी ना अध्यक्ष वाईश्री अमीद बाईशाह आपना पडोशी राज मध्यप्रदेश आने मध्यप्रदेश ना लोक प्रिय मुख्य मंत्री श्री सिवराजबाई चोहान मारी बैन वसुंद्रा राजये दी राजस्थान ना मुख्य मंत्री और पूरी राजस्थान ना भायों बैनों जम्न प्रेम करेशेवां राजस्तान ना मुख्य मंत्री बेंश्री वसुंद्रा राजेदी, जेमना द्वारा पूरा देशने आवनारा त्रण वर्षनी अंदर पाँच करोड जेटला नीशुलक गैस ना कनेक्षन प्राप्त करावाना छे एवा केंद्री या मंत्री श्री दर्मेंद्र प्रदान जी गुजरात भारतिय जन्ता पाटी ना प्रदेश ना अध्याक्ष अने पालनी पुर्वठा मंत्री श्री विजयवाय रुपानी दाहोद ना प्रभवारी अन्य नागरिक पुर्वठा ना मंत्री वाई श्री भुपेंद्र सी चुडासमा मार अन्य मंत्री श्रीयो श्री प्रदी सी जाड़ेजा जी जाइद्रसी जी परमार चत्रसी मोरी बचुबाई खावड नायम दंडक श्री आरसी पतेल राजस्तान मधप्रदेश अने गुजरात माती आवेला सव सांसस्रियों, सव धारा सब्यश्रियों, सव समाजना वरिष्ट आगेवानों, मंच पर विराजमान सव मानु भावों आने त्रणे राज्येनी अंदर थिये आवी 42-42 आउश गर्मी मा पण आ कार्यकरमने माणवा माटे आप सव जारे उपस सीचो त्यारे आप सव नो गुजरात ना मुख्य मंत्री तरीके आपनो स्वागत करो शुमित्रों आपना सव ना माटे खुशी हिशे मित्रों अने वो या मानीश के आपना बधानाज माटे देश माटे आएक अईतिहासीक दिवस्चे के जिहां जुदा जुदा राज्यों माँ गरीब परिवारों ने शूल का गेस्ट ना कनेक्शन आपना माटे नो आयोजन थाए अने आयोजन पटले केटलू सुन्देरीते थाए शे मित्रों एक बाजुईये आर्थी क्रिते संपन्न परिवारों ने नरेंद्र भाई एक विचार आपे के आप आर्थी क्रिते संपन्न शो, सुखी शो, संपन्न शो आपना परिवार नू भरण पोषण आप करी शको शो, तो आप गेस नी सबसीडी छोडी शको शो, अने जो आप गेस नी सबसीडी छोड़ शो, तो एज पैसान उप्योग करी ने, उन देश ना गरीब माँ गरीब ना घर माँ वी ना मुल्ले गेस नो कनेक्शन 2024 ना लोग सबना इलेक्शन समय आपना बड़ा प्रधान श्रीये आपी होतु, आप मात्रा वच्चाइन नो थु मित्रों, पण आप सव आजे जानों शो, कि आपेलों वच्चाइन आजे नरेंद्रा भाई मोधी दे, पूर्ण करी बतावी शे, कि एक बाजुए गेस नी स प्राप्त थाई गयो शे वित्रों, लाकडा थी, छाणा थी, कॉल्सा थी, अमारी बेनो गर मा रसोही करती हती, बेनो भाईयों आपने कदाश, एवो थशे, कि तमें भले मन्चू परती बोलता हो, परन्तु आपने उएक कैश, कि उँँ गामडा मा जनमी शो, गामडा मा म जारे आमे पन रसोही करता हता, त्यारे लाकडा विणी ने लावता हता, पशुवना छाण मुत्रा नियंदर थी छाणा बनावता हता, आने एज, लाकडा नो उप्योग करी न घर मा चुलो सलगावता हता, रोटला करता हता, शाक करता हता, कढ़ी करता हता, आने साथे पन लुचता हाता, आखो पन लुचता हाता, आने खोडा नी अंदर नाना बाळोको ने रमाडता, रमाडता पड़ा काम करता हाता, एवी लाखो बेनो आजे देश नी अंदर छेज बेने उस. मने याद छे मेनों भाईयों, के जाने चोमासु आवे, आने लाकडा पलडी जाए, आने एवा पलड़ना लाकडाओने सरगावा, आती शई मुश्केल ने कप्रू काम हातु हो, फूंकडी वडे फूंकी फूंकी ने, मोडू बाण सुजी जतू हतु, तेम छता पन बेनो आन परिवार ने जमाडवानू काम करती हती, एने कदी पन आक्रोश व्यक्त नाथी करेव, के उशामाटे आ धुणानी अंदर रहिने आ काम करू, नरेंद्रबाई, मोडीज आएवे पन जानियो, एमना माताजी पन आज रिते रसोही करता हता वित्रू, आने ए परिवारों न आने अंदर थी जे कोई भाईबेनो पसार थाया छे, एमने माताओनी परिस्तिती नी खबर छेओ, के के विरितना रसोही थाई जे, आने के विरितना परिवार जनोंने रसोही पिरस्वाम आवे छेओ, आजे आपणाज गुजरात ना पनोंता बुत्र आजे देश ना बड प्रदान बन्या छेओ, आने एटले एश, एमने पोते जा भीचारियो, के मारे एकला गुजरात नी भेहनोंने नहीं, पन तु समग्र देश नी महिलावने मारे मदद करवी छे, आने एटले बेहना भाईयो, नारेंदर भाईयों, जे बे वर्ष्णा टुंका गालानी नदीनू पाणी उत्रो, बेल जार आठ नी अंदर नर्वनानो डेम तो तैयारत है गयो हतो, उन्चा इनू काम पूर्ण करियो हतो, परन्तु यूपियनी कॉंग्रेस नी सरकारे नर्वदा डेमना दरवजाव मुक्मानी मंजुरी आठ-ाठ वर्ष्ण सुधी ना आपी, मा आठ वर्ष्ण सुधी ना डेमना दरवजा मुक्मानी मंजुरी आपी दीधी मित्रो, आने आमें एटली जड़ती कामकिरी ना आरंब करेओ, कि जे बेहाजार सत्तर सप्टेम्बर मा गेट मुक्मानू कामकाज मारे पूर्ण करवानू हतो एना बढला मा, एकलो जड़ती ह में काम करी रहा छिए, कि बेहाजार सत्तर सप्टेम्बर मा नई, पर तु बेहाजार सत्तर माज नी अंदर में आ काम पूर्ण करवा मागी है छिए, मतलम कि आठ मैना पहला आ काम पूर्ण थे जशे, जेनो लापड आपसो ने प्राप्त थवानों हो शुनुरू, भी जो क काम, देश नी अंदर स्वच्छता लावानों काम, महिलावने जे समस्षा चे बीजी, आने ए समस्षा टॉइलेट नी समस्षा, आई मारी बेनो बेटे इचे, अमे पन एनु भोग भी उचे बेनो उचे, अमारे पन लोटा लाइन बाहर जवू पड़तू हतु, आने एटल पूर्ण करवानों काम, जारे नरंद्र भाई आपने सवने स्वांपी चे त्यारे, आप बधाज राज्योपूर जड़ पे आ काम करी रहा चे, आने एनी ए समस्षा, सौधी बदूमा बदू जो कोईने नड़ती हती, तो महिलावने नड़ती हती, रात ना आठ वागा सु काम आपने सवीय साथे माणी न करवू पड़ से मित्रों, वो गुजरातनी वाद करू, तो गुजरातनी अंदर पन, छो हजार करता वदारे घंबडामा, सोटका टोईलेट नू काम आपने पूर्ण करी दिदू छे, आने 151 शेहरों, आने 8 महानगरों नी अंदर, सोटका आपने पूर्ण करी उशे, आने एपन मातर अंदर, मातर गरीव ना घरों नी अंदर, टोईलेट नोता, जेनो संपूर्ण पने काम आपने पूर्ण करी ने गुजरातनी महिलाओ और स्वाभीलता पूरवक जिवा माटे नो एक मार्ग मैं मौकलों करी आपे उशे, बेनो आखाये देश नी अंदर चालती, आपनी राज्यों नी सरकारों नी जे कामगीरी छे, ये बधावनी समेक्षा करवानू काम, जारे अमित बाई करी राया से त्यारे, एमनी पासे थी पड़ आपने घणी बापतों जानवानी होवाने कारणे, वारू वक्तव्यां लाबू आपना सेवा माटे हम्मेश भारतिय जनता पाटी नी सरकार तत पर छे, आने आपेला वच्या नो कोई पन राज्य नी अंदर भारतिय जनता पाटी ना मुख्य मंतरी शुरे आपया होए, ये बधाज वच्या नो पूण करवानी जवाबदारी आपनी सव नी चे, आने पुझेटो आगल करीचू तो भारत पन आगल आवस hip. आज भारत सेंरे स्मिधर्यों, ऒभा ने स्रेष्ट by नावु शे मंत्री श्रीम्तिंइन बन पटेल शोझ हुग मन्त्री शरी एक लिफय। इंव जंतापार्टि नहां राष्टि अड्यक्षरी अमिद्वाई शाह स्यब्ने Killerों प्रेण संदेश में आदे आदेनिया स्री अमीद्वाई शाह सहीब भरत मता की अरे अमने भाई नरेंद्र भाई सुधी आवाज जो जो ये जोड़ थी बोलो भरत मता की मन्च उपर उपस्तित आज के कारेक्रम के उत्सव मुर्ती और देश के पेट्रोलेम मंत्री श्रीमान दर्मेंद्र प्रदान जी गुजरात की लोगप्रिय मुख्यमंत्री श्रीमती आनंदी बेन पतेल जी मध्यप्रदेश के जन्प्रिय मामा जी जिनको वुलाते हैं सब लोग और जिनोंने साच अर्थ में मैं जाकर आया हूं मित्रो बहुत अच्छी व्यवस्ता मैं चारो जगे कुम्भों में स्नान किया है मैंने इतनी अच्छी व्यवस्ता कभी नहीं देखी ऐसे मध्यप्रदेश के लोगप्रिय मुख्यमंत्री श्रीमान सिवराज जी राजस्थान के अंदर जिनके नेत्रुत में विकास का एक यग्य चल रहा है एसी श्रीमती वसुंद्रा राजे जी श्री विजय रुपानी जी श्री भुपेंद्र सिंग चुडास्मा जी श्रीमान चत्र सिंग मोरी जी श्री बचुबाई खाबड जी श्री प्रदीप सिंग जाडेजा जी श्री जैद्र सिंग परमार जी यहांके लोगप्रिय स्त्रीमा जस्वन सिंग भांबोर जी मध्यपदेश साशन और राजस्तान साशन से पधारे हुए मंत्री गण, विदायक गण, सांसद गण और आज के कारेक्रम में तीनों राज्यों से गुजरात में आए हुए प्यारे भाईयों और बहनों बहुत देर से आप लोग बैठे हैं, कोई लंबी बात में करना नहीं चाहता है मगर ये प्रदान मंत्री उज्वला योजना एक नमुना है, एक एक्जामपल है कि किस तरह से देश के प्रदान मंत्री जी काम करे है ये प्रदान मंत्री उज्वला योधना को अगल आप अकेले देखेंगे तो इस चीज को नहीं समझ पाएंगे उसके पहले आपको पहल योधना को समझना पड़ेगा उसके बाद में गिवी टप को समझना पड़ेगा और उसके बाद में प्रदान मंत्री उज्वला योधना को सब्दना मित्रो सबसे पहले जीस प्रकार की खाली तिजोरी यूपिये की सरकार देकर गई थी उसमें गरीबों का कल्यान करना किसी भी सरकार के लिए किसी भी प्रदान मंत्री के लिए असंभाव था मगर प्रदान मंत्री जी ने तय किया था कि हम ब्रश्टाचार को निर्मूल कर देंगे और वो सुरू करी पहली हो था जिसके तहट सीधी सबसिडी गैस धारक के एकाउंट में डालने का काम किया और 13,000 करोड रुपे का जो चोरी होता था उसको रोकने का काम किया 13,000 करोड रुपे का चोरी जो काला बजारी जाती थी ब्लेक मार्केटिंग में लोग पैसे कमाते थे वो पैसा बचाने का काम प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया और वो 13,000 करोड रुपया सरकार की तीजोरी में नहीं गया वो 13,000 करोड रुपया जो काला बजारी लूट कर ले जाते थे वो प्रदान मंत्री उज्वला योधना के माध्यम से गरीब माता के घर में गैस पहुँचाने के माध्यम से पहुँचा मिक्रोड उसके बाद में प्रदान मंत्री जी ने एक नई योधना गिवी टफ जो संपन है जिस पर इस्वर की कृपा है जिनके पास संसाधन है वो सरकार की सब्षड़ी एक गरीब भाई बहन के लिए छोड़ दे मुझे याद नहीं पड़ता नदिक के बुद्काल के अंदर कभी भी ऐसा प्रतिसाध किसी प्रधान मंत्री की योजना को मिला हो जिसमें छोड़ने की बात हो बहुत दूर जाएंगे तो लाल बहदुर सास्क्री जी का उदान दिखाई पड़ता है जब भारत पाकिस्तान का युद हुआ था उन्होंने कहा था देश की जन्ता चावल खाना छोड़ दे और पूरे देश की जन्ता ने चावल खाना छोड़ दिया था इसके बाद में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी आये हैं जिन्नोंने कहा कि जो संपन है जिन पर इस्वर की कृपा है जो दना का जो सिलसिला चला एक करोड को पार करकर आगे बढ़ गया है एक करोड से ज़्यादा लोगों ने गैस सबसिडी छोड़ने का काम किया है ये छोटी बात नहीं है और मैं धर्मेंद्र प्रदान को भी अभी नंदन देना चाहता हूं कि दोनों योजनाओं को प्रदान मंत्री की जो विचार था जो प्रेयना थी उसको जमीन पर उताने का काम धर्मेंद्र दीजे बहुत परिश्रम के साथ किया है और उसके बाद में आई प्रदान मंत्री उज्वला योदना पांच करोर से ज्यादा दोजार उन्निस तक लगबग लगबग 6 करोर परिवार में महिलाओं का ससकतिकरण इससे बड़ा कोई और हो नहीं सकता अगर पूरी दुनिया में महिला ससकतिकरण के सारे एक्जंबल खंगाल लेंगे तो महिलाओं का ससक्तिकरण इससे जादे कोई योजना से नहीं होगा गरीबों का सामाजिक ससक्तिकरण करने का भी एक बहुत बड़ा कारेक्रम किया है पांच करोड परिवार के अंदर जो दूए से अपनी सास्त को खराब करते थे अपनी रसोई भी ठीक नहीं कर पाते थे और परेशान भी होते थे उन लोगों को प्रधान मंत्री उज्वला योधना से उनके घर में उजाला पहुचाने का काम नरेंद्र मोधी सरकार ने किया है मित्रो ये उदार्ण कि ब्रष्टाचार से लिप्त सरकारे जब काम करती है तो गरीब को कैसा दूफ होता है और दुरुष्ट के साथ विजन के साथ ब्रष्टाचार खतम करकर कोई प्रधान मंत्री देश के गरीब के लिए सोचता है समवेदना से सोथता है उसके दर्द को दुख को साजा करकर सोथता है तो कीस प्रकार की योजना जन्म लेती है इसका एक बहुत बड़ा उदाण है मित्रो बहुत सारे उदाणे से है जिसके माद्यम से देश को घरीब को बैंक अकॉंट देना, देश के युवा को रोजगारी देना, उसको खुद को स्वरोजगार की दिसा में ले जाना ऐसी बहुत सारी योजना है मगर मित्रो आज मैं सिर्फ उजोला योधना पर ही बात करने आया हूँ पांच करोड लोगों को अपने घर के अंदर घैस का सिलिंडर पहुंचाना मात्र विचार मात्र कोई नहीं कर सकता और नरेंद्र भाई के नेत्रुतों में धर्मेंद्र जी उसको जमीन पर उतारने वा काम ये भारतिय जनता पार्टी की सरकार करने वाले हैं ये बहुत बड़ा यज्य है मित्रों और उसको बहुत बड़ा सयोग भी मिल रहा है आज नरेंद्र भाई के नेत्रुतों में विशेज कर किसानों के लिए प्रदान मंत्री क्रॉप इंशुरंस की स्वाइल हेल्प का और प्रदान मंत्री इरिगेशन योधना के माध्यम से इमंडिक के माध्यम से हर किसान को अपने पैर पर खड़ा रखने का काम भारतिय जनता पार्टी की सरकार कर रही है मित्रों ये तीनों राज्यों के मुख्यमंत्री आज यहां है तीने राज्यों के लोग यहां है और तीनों राज्यों के लोगों को नित्रुत्व जो भारतिय जन्टा पार्टी किया है संयोग से वो भी यहां उपस्तित है एक तीनों राज्यों के अंदर भारतिय जन्टा पार्टी की सरकार ने एक विकास के नए आयाम बनाने का काम किया है देश का पच्छिम मद्य का पूरा जिनारा चाहे महराश्ट्रों हो गोवा हो गुजरात हो राजस्तान हो मध्यप्रदेश हो आज सौभाग्य से भारतिय जन्ता पार्टी के हाथ में और मुझे कहने में कोई संकोच नहीं है ये सारी भारतिय जन्ता पार्टी की सरकारों ने एक विकास के नई सुरुआत करी है और विकास को एक उन्चाईयों तक पहुँचाए है। ये उज्वला योजना के माध्यम से उसको एक और कदम आगे बढ़ाने का काम भारत सरकार कर रही है। मैं देश के प्रधान मंत्री और देश के पेट्रोल्यम मंत्री दोनों को दिल से बहुत बहुत अभिनंदन करना चाता हूँ और बधाई भी देना चाता हूँ कि देश की घरीब महिलाओ के घर में आज से एक नया जिवन सुरू हो रहा है। इसके लिए प्रधान मंत्री सी नरेंद्र मोदी और श्री धर्मेंद्र प्रधान जी दोनों को बहुत-बहुत बधाई देकर मैं मेरी बात समाप्त करता हूं वंदे मात्रों बहुत-बहुत शुक्रिया हमारे भारतिय जिंता पार्टी के राष्ट्रे अद्यक्ष्री अमिद्भाई शाह साब आपका प्रधान मंत्री जी उजवला योजना के रीजिनल लॉंचिक के इस परवक्य उपलक्ष में मंचस्त मानुभाव के करकमलों के द्वारा इस गैस कने से गुजरात मध्यप्रदेश और राजिस्थान तीनों राजियों के जो महिला आए हैं उनको उनके कनेक्शन समर्पीत किये जाए सबसे पहले आएंगी दाहोद गुजरात दाहोद की मेना बेन रामाबाई मोहनिया जो हमारी आदिवसी महिला है आईयोसी कंपनी का गैस कन प्राप्त होगा उनके पस्चाद आएंगी है हमारी राजस्तान के forward जिले से की अनुस्थ जाती जाती के महिला आशा बें भीन फकीरा जिनको था dall कंपनी का सबके करकमलों के द्वारा उनके कनेक्शन दिये जाएंगे तद पस्चाद की टीम तयार है हमारे पास गुजरात का पंचमहल जीला दाहोद और एक दाहोद पंचमहल के मुस्लिम परिवार की बास वारा की हमारी महिला को समर्पीत किया गया मध्यप्रदेश के जांबवाज जीला की बहन है उबीसी परिवार से गंगा बेन लाडू सिंग भाई राठोड जिनको हमारे आदर्णी अज्यक्ष अमीद वाई शाह साब उनका कनेक्शन दे रहे हैं अब मैं अनुरोद करूँगा हमारे गुजरात के आदर्णी मुख्यमंत्री स्री स्रीमत्य आनंदी वेन परिवार ना भार्ती सलमा बेन याकूबबा यली ने आईयोसी कंप्रीनु गैस कनेक्शन अप्पा माटे दाहोद जिल्लाना बक्सी पंच परिवार मा थी आवता लक्षिमी बेन राजुबाई प्रजापती ने पड़माने ने मुख्यमंत्री स्री आनंदी बेन पटेल साहिब ना अस्ते कनेक्शन प्राप्त थशे लक्षिमी बेन राजुबाई प्रजापती अने जिल्लाना दाहोद ना तीजाला बार्ति अनुसुति जन्जाती ना पान की बेन सेनिया बाई डांगी बीपीसी कंप्रीनु कनेक्शन पर्ण माननियमुख्यमंत्री स्री आनंदी बेन पटेल साहिब ना वरणरत स्थेर पन्तशे मैं नम्रा नूरोत करूँगा हमारे अमध्य造श के आदेनियमुख्यमंत्री स्री शिवराज चिंच अहान साब को जीन के करकमलों के द्वारा जाबवा जी लेकी अदिम जाती महिला नंदूरी बेन रामला भाई डामर को IOC कंपनी का कनेक्शन देने के लिए जी मध्य प्रदेश के आदरणी मुख्य मंत्री स्री शिवरा सिंजी चहान साब जाबवा से आई हुई बेन नंदूरी बेन को कनेक्शन देंगे शिवराज सिंगी साब को मैं फुना अनूरत करूँगा जाबवा जी लेकी अदिम जाती महिला जेमा बेन नेमा पती मकवाना को IOC कंपनी का कनेक्शन देने के लिए और उसके पस्चाद जाबवा से आई हुई हमारे लगुमती मुस्लिम परिवार की बेन शहीत आबेन नसीत खान को उनको भी आदर्णिय शिवराजी साब उनका कनेक्शन देंगे मध्या प्रदेश की हमारी सांकेति कंतिमला भारती बेन शहीदा बेन नसीत खान जिनको शिवराज सिंग साब उनका कनेक्शन दे रहे है अब आ रहा है राजेस्थान मैं अनूरत करूँगा राजेस्थान के हमारे आदर्णिय मुख्यमंत्री वसुंद्राजी राजे को सवाई माधोफूर से आई हुई बेन OBC परिवार की मुरारी रगुनात गुजर को कनेक्शन अरपीत करने के लिए राजेस्थान का परतापगड IOC L कंपनी का कनेक्शन माया कुवर चंद्रा सिंग को प्राप्त होगा आदर्णिय मुख्यमंत्री वसुंद्राजी राजे समर्पीत करेंगी उनको हमारा पडोसी जीला डुंगरपूर राजेस्थान से वहां से आई हुई अधी जती लाबार्ती महिला बबली देवी प्रभूलाल को भी राजेस्थान के अंदर ने मुख्यमंत्री श्री बेन का गेस कनेक्शन देंगे अब मैं अनुरोत करूँगा जिनके मंत्रालई के द्वारा इन महिलाओं को गेस की सुविधा दी जा रही है नई एक सुविधा नया जीवन अधर्णिय पैट्रोलिय मंत्री स्री दर्मिंदर प्रदान साब को दाहो जिले की लाबारतिया अमारी संगीत अबैन महिश भाई निसरता आई-उसी कंपनी का कनेक्शन अधर्णिय दर्मिंदर प्रदान साब के करकमलों से दिया जाएगा उनके बश्चाद राजस्तान के बहास्वारा जिले साई हुई मुस्लिम परिवार की लाबारति बेन हमारी परविन भी इद्रीश कान को भी यादर्णिय दर्मिंदर प्रदान साब के करकमलों से उनका कनेक्शन दिया जाएगा और मन्च उपर के सांकेतिक वित्रण का अंतिमला वार्थी जाबवा जिले से मध्यप्रदेश चाई हुई मारी बेन अनुसुतित जाती के परिवार से निर्मला भाई लाल सिंग भाई बसोड को अधनिय पैट्रोलिय मंत्री सी दर्मिंदर प्रदान जी के करकमलों के द्वारा गेस केनेक्शन दिया जाएगा बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का धन्यवाद और शुप कामनाएं जिन बेनों को यहाँ पर प्राप्त हुआ है और भी नीचे के जो मंचे हमारे उन पर से भी वित्रण होगा अब मैं अनुरोद करूँगा समारब में उपस्ती सभी गनमानी अतित्यों का आभार व्यक्त करने के लिए HPCL के चैर्मेन और मैनेजिंग डिरेक्टर M.K. सुराना जी को आकर मानुबाओ का आभार प्रकट करें चैर्मेन श्री HPCL M.K. सुराना जी अधर नी श्री अमीद भाई शा राश्री अध्यक भारती जन्ता पार्टी मानिया श्रीमती आनंदी बेन पतेल मुक्यमंत्री गुजरात मानिया श्री श्रीवराज सिंग जी चोहान मुक्यमंत्री मध्यप्रदेश मानिया श्रीमती वसंदरा राजे सिंधिया मुक्यमंत् माननी श्री धर्मेंद प्रदान, राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार, पेट्रोलियम और पाक्रतिक गेस मंत्राले भारत सरकार मानिय श्री भुपेंद्र सीनी चुड़ासमा शिक्षा मंद्री प्रात्मिक, माध्यमिक और वयस उच एवं तक्निक शिक्षा, खाद ये नागरी का पूर्ती एवं उपवक्ता मामले विदान एवं संसतिय कारे गुजरा सरकार मानिय श्री विदय भाई, रुपानी जी, अध्यक्ष, भारती जन्ता पार्टी गुजरात राज, एवं मंच पर आसीन सभी मानिय नितागर्ण, अधिकारी गर्ण, एवं तेल कंपनियों के वरिष्ट प्रदादिकारी, जन प्रतिनिदी, प्रेस करमी, देवियों और सज्ज इतनी बड़ी संख्या में प्रधारी सभी BPL परिवारों की महिलाएं, एवं पुरिष, धन्यवाद के पात्र हैं, कि उन्होंने अपने रुजमर्रा के काम से समय निकालकर, इस कारक्रम में बढ़चर के हिस्सा लिया, यहां प्रिंट एवं इलक्रोनिक मीडिया के सभी सभ भागी, लोगों का भी हम तहे दिल से आभार प्रकट करते हैं, कि उन्होंने यहां पदार कर इस कारक्रम के प्रचार एवं प्रसार में महत्पुर्ण भूमी का अदा की, हम आभारी हैं पेट्रोलियम और पाक्रतिक गेस्स मंत्राले भारत सरकार के, जिनकी सुजारू इस भागी कारक्रम का सफल आयचन हो सका, हम आभारी हैं गुजरात राज्यसकार के सभी अदाकारी गणू का, जिनने इस कारक्रम को सफल बनाने में अपना महत्पुर्ण योगदान दिया, अन्त में हम दाहोत की जनता को बधाई देते हुए, कलेक्टर दाहोत एवं उनकी की संपुर्ण प्रीम का धहे दिल आभार वेक्त करते हैं, जिनके कुशल, प्रशासन, एवं समनवे से इस कारक्रम का सफल आयचन सम्भवद हो सका, धन्यवाद जैहिन, बहुत-बहुत शुक्रिया सुराना सब, प्रधान मंत्री उजुवला योजना कार्यक्रम के अंथीम चरण समापन में पुन, इस समारम के अध्यक्ष व राष्ट्री अध्यक्ष भाजपा, अमीद भाई शाह साब, गरिमा मय उपस्तिती जिनकी रही है से हमारे गुजरात के अधरनिय मुख्यमंत्री स्रिमत्यानन्दी वेन पतेल, मजय प्रदेश के अधरनिय मुख्यमंत्री सी सिवरा सिंजी चोहान, राजस्तान के माननिय मुख्यमंत्री स्रिमती वसुंद्रा राजे जी, भारत सरकार के पेट्रिल मंत्राले के आदर्णिय प्रदान दर्मेंदर प्रदान जी राज्य सरकार गुद्रात की ओर से पदारे हुए अमारे प्रभारी मंत्री स्री भुपेंदर सिंजी चुडास्मा साब प्रदेश अध्यक्ष्व पानी पूर्वा ठाके आदर्णिय मंत्री स्री विजैवार उपानी हमारे आदर्णिय मंत्री स्री प्रदीप सी जाड़े जाजी हमारे आदर्णिय मंत्री स्री वचुबाई खाबर साब हमारे आदर्णिय मंत्री श्री जैदर सिंपरमार साब, राजेस्थान से पदार हुए आदर्णिय मंत्री श्री और राजेस्थान और मध्या प्रदेश से पदार हुए सभी विदायक गंड सांसत गंड हमारे पूरे दाहो जिले से और गुजरात से आयो है सभी संगठन के का के नारे करता आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया और सबसे बड़ा शुक्रिया बढी जन्मेद्रिन यहां Πर जो पस्तूतिव है तो इसमी भाइभैं और हमारे मीडिया के मित्र एलेक्ट्रोनिक और प्रिंट वीडिया चाहे वो गुजरात से हो चाहे वो मध्यप्रदेश से हो चाहे वो राजस्तान से हो आप सभी का सभी चैनलों का शुक्रिया प्रिंट का शुक्रिया ओं? कि अधिया पर देचा कि तिन राज्चों की